नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, जैसा कि आपको पता है कि मेरे द्वारा यूपी पुलिस की प्रैक्टिस सेट लगाई जा रही है और आप बहुत आसानी से उस क्वेश्चन को हल भी कर पा रहे हैं। तो उसी का हम नेक्स्ट पार्ट ला रहे हैं। आज हम पुनः लाए हैं बीस क्वेश्चन। आशा करता है कि आप पंद्रह प्लस सही करेंगे ही करेंगे। तो चलिए बिना किसी देर के अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है, हर्षवर्धन ने धार्मिक सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया था? दोस्तों इनके द्वारा दो महान धार्मिक सम्मेलन कराए गए और कहाँ कराए गए? पहला हुआ था वल्लभी में और दूसरा प्रयाग में। वल्लभी में और दूसरा प्रयागराज में। आशा करते हैं दोस्तों कि आप पहले इसका आंसर सोचेंगे, उसके बाद आप हमारे जो बताए गए आंसर है उनसे मिलाने का प्रयास करेंगे और इस तरीके से जब आप देखेंगे तो आपके पंद्रह प्लस सही होना ही चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि इस साल आप सिलेक्ट हो जाए तो जो भी जीएस के क्वेश्चन है उनमें पंद्रह प्लस तो आप करें ही करें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, चौरी चौरा घटना कब घटी? चौरी चौरा घटना कब हुई थी दोस्तों? ये हुई थी पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को। इसमें क्या हुआ था? बाईस अंग्रेज सिपाहियों को एक चौराहे पर एक रूम में बंद करके उन्हें जला दिया गया था। तो दोस्तों आज भी चौरी चौरा रेलवे स्टेशन के पास एक थाना है और आप जाएंगे तो वहाँ पता चलेगा कि यहाँ एक बैरक में बंद करके बाईस अंग्रेजों को एक साथ जला दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के आंदोलन में बरेली का नेतृत्वकर्ता किसने किया था? मतलब बरेली में किसने नेतृत्व किया था? तो बरेली में किसने किया था नेतृत्व? उसका आंसर है खान बहादुर खान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि बहुत कंफ्यूज करता है। आगरा के मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? कई लोग अकबर को समझते हैं, कई लोग औरंगजेब को, लेकिन दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर दो शाहजहां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम प्रसाद बिस्मिल जी को फांसी कहाँ दी गई थी? तो दोस्तों इनको फांसी दी गई थी गोरखपुर में। किस कारण दी गई थी? काकोरी कांड के कारण। काकोरी कांड में सबसे बड़ा हाथ इन्हीं का था और इसी के कारण इन्हें गोरखपुर के जेल में फांसी दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीतरगांव मंदिर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों भीतरगांव मंदिर स्थित है कानपुर में। और दोस्तों जो भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं वो किसी न किसी एग्जाम में आ चुके हैं। जैसे भीतरगांव मंदिर एक आया था यूपीपी दो हज़ार अठारह में, और सारे क्वेश्चन बता दे रहे हैं। रामप्रसाद बिस्मिल को फांसी कहाँ दी गई थी? एक क्वेश्चन आया था आर ओ आर ओ दो हज़ार इक्कीस में।
आगरा के मोती मस्जिद का निर्माण, एक क्वेश्चन आया था यूपीपी 2018 में, आप जाके मिला भी सकते हैं, कोई फर्जी वाली बात नहीं है, ये क्वेश्चन आए हुए हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बरेली का नेतृत्व किसने किया था? ये आया था यूपी पीसीएस 2008 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौरी चौरा घटना, ये क्वेश्चन कब आया था? यूपी पीसीएस 2001 में। और हर्षवर्धन के द्वारा जो धार्मिक सम्मेलन कराया गया था, ये क्वेश्चन आया है पीसीएस 2003 में। तो दोस्तों जो भी क्वेश्चन कराए जा रहे हैं वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी न किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो आशा है कि यूपी पुलिस के एग्जाम में जरूर आ सकते हैं। सातवां क्वेश्चन है हमारा, छठी सदी के दौरान चेदी किसे कहा जाता है? तो एक क्वेश्चन हम बताए थे जब इतिहास पढ़ाए थे एक बार, तो उसमें बताए हुए थे कि चेदी किसे कहा जाता था। तो चेदी बुंदेलखंड क्षेत्र के लोगों को चेदी कहा जाता था। तो दोस्तों छठी सदी के दौरान चेदी किसे कहा जाता था? बुंदेलखंड क्षेत्र को कहा जाता था। ये कब आया है? ये भी आया है यूपीपी के 2018 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन अकबर के मुख्य चित्रकार थे? तो इसका आंसर है दसवंत, और ये भी क्वेश्चन यूपीपी 2018 में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस समिति ने त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली की सिफारिश की? तो क्वेश्चन बहुत आसान है और लगभग लगभग कई बार ये हर एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इसका आंसर है बलवंत राय मेहता समिति, और ये यूपी पीसीएस में 2005 में, आर ओ आर ओ में 2021 में आ चुका है। तो सोचिए ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त पद का सृजन कब किया गया? तो उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त पद का सृजन ये किया गया था सन 1975 में, और ये यूपी पुलिस के 2018 में जो एग्जाम हुए थे उसके सेकंड शिफ्ट में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वनस्पति शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों भारतीय वनस्पति शोध संस्थान ये लखनऊ में स्थित है और ये पीसीएस के मेंस में 2015 में पूछा गया था। 2015 में क्वेश्चन आया हुआ है कि भारतीय वनस्पति शोध संस्थान स्थित है लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय उपोष्ण संस्थान कहाँ स्थित है? ये भी पीसीएस के मेंस में 2010 में क्वेश्चन आया था और इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड लखनऊ। सोचिए आपको मैक्सिमम 10 से 15 मिनट में आप 20 क्वेश्चन तैयार कर ले रहे हैं। तो ऐसा बहुत ही कम यूट्यूब चैनल होंगे जो कि फास्ट रिवीजन आपके कराते होंगे। तो हम यही चाह रहे हैं कि आप कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको मिल पाए।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित जनजातियों में से किसकी संख्या उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? तो किसकी सर्वाधिक है? थारू की। ये भी क्वेश्चन पीसीएस 2018 में और यूपीपी 2013 में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मा किसका लोक नृत्य है? तो कर्मा किसका लोक नृत्य है दोस्तों? ये जनजातीय वाले चैप्टर में मेरे द्वारा पढ़ाया गया था कि कर्मा खरवार जनजातियों का प्रमुख लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिरोजाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है? फिरोजाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है? ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे फिरोजाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है। इतने आसान क्वेश्चन भी अगर आप ना लगा पाए तो जान लीजिए कि पढ़ना बेकार है। फिरोजाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है आप कमेंट में बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की तीसरी रेल कोच फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई? मतलब देश का जो तीसरा रेल कोच फैक्ट्री है उसका स्थापना कहाँ हुआ है? दोस्तों कहाँ हुआ है? राय बरेली में। जब मेरे द्वारा रेल परिवहन पढ़ाया गया था उसमें इसको बताया गया था, तो सोचिए, और ये यूपी पीसीएस 2018 में आया है, सोच लीजिए। इस क्वेश्चन को मैंने बता भी दिया था और ये आया भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश को कितने आर्थिक क्षेत्रों में बांटा गया है? तो दोस्तों कितने आर्थिक क्षेत्रों में बांटा गया है, एक क्वेश्चन यूपी पीसीएस के 2005 में आया है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर एक, चार क्षेत्रों में बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन थे? ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप कहीं भी जाएंगे तो आपको लिखा मिलेगा महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ, और ये कहाँ है? तो ये है वाराणसी में। तो महात्मा गांधी का नाम देखते ही लोग इसका आंसर मारेंगे महात्मा गांधी, लेकिन इसका आंसर है शिव प्रसाद गुप्त। इसका आंसर है शिव प्रसाद गुप्त। काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन थे? शिव प्रसाद गुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कितने सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं? तो कितने सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय है दोस्तों? ये यूपी पीसीएस में 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। कितने सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय है? ऑप्शन नंबर चार और आंसर भी हो जाएगा चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्दू को उत्तर प्रदेश को द्वितीय राजभाषा के रूप में कब स्वीकार किया गया? तो ये क्वेश्चन है और इसका आंसर है ऑप्शन नंबर दो, उन्नीस सौ नवासी में। ये पीसीएस 2013 में और यूपीपी 2018 में क्वेश्चन आ चुका है कि उर्दू को उत्तर प्रदेश का द्वितीय राजभाषा कब बनाया गया था? तो उन्नीस सौ नवासी में, 1989 में। दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। पसंद है तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।